दोस्तों एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल की एक और नए वीडियो में और आज इस वीडियो में बात करेंगे तीन ऐसी एनिमे सीरीज के बारे में that are not so popular but worth watching तो चलिए without wasting time एक एक करके इन एनिमे के बारे में बात करते हैं हमारे लिस्ट में जो थर्ड नंबर पे एनिमे सीरीज है उसका नाम है जुजिट्सु काइसन यह एनिमे सीरीज रिलीज हुई थी एर 2020 में और इसे IMDb रेटिंग मिली है 8.7 out of 10 इस सीरीज में एक बहुत ही courageous और fearless high school student यूजी इटाडोरी की story को दिखाया गया है जो कि एक secret sorcerers की organization को join करता है एक बहुत ही dangerous curse को मारने के लिए जिसका नाम होता है सुकुना अब सीरीज के according curses जो होते हैं वो monsters होते हैं जिने आम इनसान नहीं देख सकते हैं लेकिन sorcerers देख सकते हैं इस series का अभी सिरफ एक ही season release हुआ है जिसके 24 episodes हैं और अगर आपको ऐसी adventure fiction और dark web series देखना पसंद है तो आपको ये anime series ज़रूर देखनी चाहिए चलिए बात करते हैं हमारे list की second anime series के बारे में जिसका नाम है My Hero Academia ये series शुरू हुई थी year 2016 में और इसे IMDB rating मिली है 8.4 out of 10 इसमें दिखाया गया है कि world की 80% population जो है उनके पास super powers होती हैं और उन में से कुछ heroes होते हैं और कुछ villains होते हैं अब इन powers को quark के नाम से address किया गया है series में और हमारी series का जो lead character है Izuku Midoriya वो quarkless पैदा होता है मतलब उसके पास कोई power नहीं होती है तो अब आगे series में हमें यही दिखाया गया है कि किस तरीके से Izuku को quark मिलता है और वो कैसे world का सबसे greatest और powerful hero बनता है इस anime series में आपको total 5 seasons और 2 movies देखने को मिलेंगी जिनको देखने का एक specific order है जो कि मैं नीचे description box में देदूँगा तो do check it out और भाई comment करके जरूर पताना की series कैसी लगी तो चलिए finally बात करते हैं हमारी list की first anime series के बारे में जिसका नाम है One Punch Man ये series शुरू ही थी है 2015 में और इसे IMDb rating मिली है 8.8 out of 10 इस series में भी आपको heroes और monsters देखने को मिलेंगे जिनके अलग-अलग agendas होते हैं लेकिन वो सब important नहीं है important है इस anime series का lead character जिसका नाम है Saitama He is one of my favorite character of all time अब Saitama जो है वो एक emotionless इंसान है series के recording क्योंकि उसने तीन साल इतनी ज्यादा training की है कि उसके सारे बाल जड़ चुके हैं और उसको कुछ भी feel नहीं होता मतलब ज्यादा emotions नहीं है उसके अंदर और Saitama जब भी किसी monster को encounter करता है उसे एक punch में नॉक आउट कर देता है इस series में total आपको दो season देखने को मिलेंगे और most probably third season इसका अगले साल release हो जाएगा और आपने अब तक अगर ये series नहीं देखिये तो इसको जरूर देखना भाई trust me मजा आ जाएगा तो चलिए दोस्तो आज की वीडियो के लिए सिरफ इतना ही फिर मिलेंगे ऐसी नहीं शानदार वीडियो के साथ तब तक के लिए bye bye data see you